Shaadi करके हम Tax बचा सकते हैं। Tax ये नाम सुनते ही मन में थोड़ा सा हिचकिचाहट तो आ ही जाता है। एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली अपने लाइफ को सक्सेसफुली और अच्छे से जीने के लिए ज्यादा से ज्यादा पैसा बचाना चाहता है। ऐसे में ये tax word middle class families के लिए तो जैसे दुश्मनी है। कभी इनकम टैक्स, कभी टोल टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स तो कभी वेल्थ टैक्स, भरते भरते ही हालत खराब हो जाता है। पर क्या करे, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट हमारे डेवलपमेंट के लिए ही ये टैक्स कलेक्ट करता है, ऐसा सोच के हम टैक्स भर ही देते हैं। पर गाइज, क्या आप ये जानते हैं शादी करके हम टैक्स देने से बच सकते हैं कैसे? चलिए जानते हैं आज इस वीडियो में। तो नमस्ते दोस्तों, मैं आपका अपना अभी स्वागत करता हूं मेरे चैनल Abhi ReveaLs पर। Chapter 1, marriage. शादी दो परिवारों के बीच में की जाने वाली एक सुंदर सा बॉन्ड है। शादी के दौरान दो अननोन फैमिलीज एक दूसरे के पक्के रिश्तेदार में कन्वर्ट हो जाते हैं। हर रिलीजन में डिफरेंट तरीके से और डिफरेंट रिचुअल्स के साथ बड़ी धूमधाम से मैरिज को सेलिब्रेट किया जाता है। Chapter 2, how can we save tax if you are getting married. Her religion में शादी के दौरान बहुत सारे फंक्शंस और रिचुअल्स किए जाते हैं। मैरिज के दौरान जो गिफ्ट्स मिलते हैं उसमें कोई भी टैक्स नहीं लगता है, फिर चाहे वो कोई ज्वेलरी हो, कैश हो, प्रॉपर्टी हो, फर्नीचर हो या कोई expensive vehicle. As per section 56 the income tax act, आपको अपने वेडिंग के दौरान जितने भी गिफ्ट्स रिसीव होते हैं वो सारे टैक्स फ्री रहता है और इस पर कोई भी अपर लिमिट नहीं होता है। रूल के हिसाब से अगर एक फाइनेंशियल ईयर में आपको 50,000 से ज्यादा गिफ्ट्स मिलते हैं तो उस पर टैक्स देना पड़ता है। पर अगर कोई भी गिफ्ट्स आपके फैमिली मेंबर्स या फिर आपके वेडिंग के थ्रू रिसीव होते हैं तो वो सारे टैक्स फ्री होते हैं। Chapter 3, conclusion. बहुत बार शादी करने से बहुत सारे गिफ्ट्स मिलेंगे और वो भी टैक्स फ्री। अगर आप ये सोच रहे तो आप गलत है। हमारा गवर्नमेंट इतना भी बेवकूफ नहीं है। ये सारे रूल्स सिर्फ और सिर्फ पहले वेडिंग के लिए ही वैलिड है। तो दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको कमेंट के माध्यम से जरूर बताना। हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को फोड़ दे ताकि हम जब भी नए वीडियोस डालें आपको पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। So this is Abhi signing off. मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ। जय जगन्नाथ।